Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम हमारी 10 क्वेश्चन सीरीज को आगे बढ़ाएंगे और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे भारत के जो प्रमुख जलप्रपात या फिर waterfall हैं, इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे, जहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, कुछ प्रमुख जलप्रपात हैं जैसे जोग जलप्रपात, शिव समुद्रम जलप्रपात, डुडुमा जलप्रपात, चित्रकूट जलप्रपात। ठीक है, जितने भी प्रमुख जलप्रपात हैं जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे क्वेश्चन के माध्यम से। तो आज का वीडियो लेक्चर काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के किस जलप्रपात को महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से जान, जाना जाता है? Which waterfall of India is known as Mahatma Gandhi falls. ठीक है, चलिए पहले हम ऑप्शन देख लेते हैं, फिर इसका आंसर और डिटेल भी डिस्कस करेंगे। तो शिव समुद्रम, जोग, हुंड्रू या फिर चुलिया। ठीक है, तो बच्चों कर्नाटक में स्थित है महात्मा गांधी जलप्रपात, जिसको जोग जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है या फिर जोग गरसोप्पा waterfall के नाम से भी जाना जाता है। कहां पर स्थित है? कर्नाटक राज्य में स्थित है, याद रखना है। ठीक है, देखिए ये कर्नाटक राज्य है, दक्षिण भारत का एक राज्य है। ठीक है, इसका अन्य नाम क्या है? जोग गरसोप्पा, इसको बोलते हैं जोग गरसोप्पा जलप्रपात या फिर महात्मा गांधी, महात्मा गांधी waterfall के नाम से भी इसको जाना जाता है। किस नदी पर बच्चों ये स्थित है? तो शरावती, शरावती नदी पर स्थित ये एक प्रमुख जलप्रपात है, आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जलप्रपात है बच्चों, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। इसके अलावा इसकी हाइट की बात करें तो दो सौ तिरपन मीटर इसकी ऊंचाई या फिर हाइट है। तो जितने भी फैक्ट हैं आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है। ठीक है, चलिए इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये जोग जलप्रपात की कुछ तस्वीरें हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कावेरी नदी पर स्थित शिव समुद्रम waterfall मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, किस राज्य में स्थित है? In which state is the Shiva Samudram waterfall situated on the river Kaveri located. ठीक है, रिवर कावेरी में कौन सा, मतलब ये जो शिव समुद्रम है, ठीक है, तो किस राज्य में ये स्थित है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? कर्नाटक राज्य में ये waterfall स्थित है। कहां पर? कर्नाटक राज्य में स्थित है शिव समुद्रम जलप्रपात। और नदी कौन सी? कावेरी। तीनों चीजें याद रखना है, नदी का नाम है कावेरी, शिव समुद्रम waterfall है और कर्नाटक राज्य में ये स्थित है या फिर सिचुएटेड है। ठीक है, ये देखिए कर्नाटक राज्य है और यहाँ पर शिव समुद्रम जलप्रपात याद रखना है। इस waterfall के पास बच्चों एक जल विद्युत केंद्र की भी स्थापना की गई थी। कब की गई थी? तो उन्नीस सौ दो, उन्नीस सौ दो में, उन्नीस सौ दो से यहां से या फिर इस waterfall से जल विद्युत का भी उत्पादन किया जा रहा है। तो ये बात भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आपको अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम को टारगेट करना चाहते हैं या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो एक जीएस फाउंडेशन कोर्स है, ठीक है, बहुत ही अच्छा जीएस फाउंडेशन कोर्स है जो कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। यहाँ पर हमारी जितनी भी एक्सपर्ट फैकल्टी है जीएस की वो आपको यहाँ पर गाइड करेगी और टीच करेगी। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए ये व्हाट्सअप नंबर या फिर आप इसको डायल भी कर सकते हैं, ठीक है। यदि आरंभ बैच की हम बात करें तो यहाँ पर लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल जाती हैं, बायलैंग्वेज आपको नोट्स मिल जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा टेस्ट सीरीज टॉपिक वाइज भी यहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाती है। हमारी एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो यहाँ से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और बाकी डिटेल आप एप्लीकेशन पर देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो Root Application पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, ठीक है। इंडियन हो या फिर वर्ल्ड हो, किसी भी एग्जाम के लिए जो हमारा फाउंडेशन कोर्स है ज्योग्राफी का, ये आपको मिल जाएगा। रिकॉर्डेड बैच भी मेरे मिल जाएंगे, लाइव बैच भी मेरा आपको वहां पर मिल जाएगा, तो आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। कुंचिकल जलप्रपात को भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है, इसकी हाइट कितनी है या फिर ऊंचाई कितनी है, ठीक है। तो कुंचिकल जलप्रपात सबसे पहले तो एक बार समझ लीजिए कि भारत का सबसे ऊंचा waterfall है, ठीक है, और कहां पर है ये, तो कर्नाटक राज्य में ये स्थित है, ठीक है। चलिए तो इसको देख लेते हैं कितनी हाइट है इसकी। बी आंसर इसका सही हो जाएगा, 455 मीटर के आसपास इसकी हाइट है। क्या नाम है? कुंचिकल जलप्रपात। किस नदी पर है बच्चों? तो वराही नदी, वराही नदी पर यह स्थित है, याद रखना है, ठीक है। वराही नदी पर स्थित है कुंचिकल waterfall, भारत का सबसे ऊंचा waterfall है और 455 मीटर ये ऊंचा ये जलप्रपात है, ठीक है। कहां पर है? तो कर्नाटक राज्य में, दक्षिण भारत का राज्य है कर्नाटक, यहाँ पर ये स्थित है। कर्नाटक के जो जलप्रपात है काफी ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे अभी मैंने आपको डिस्कस कराया जोग गरसोप्पा जलप्रपात, कुंचिकल जलप्रपात, शिव समुद्रम जलप्रपात, यहाँ से बहुत ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा कुछ अन्य जलप्रपातों की मैं बात करूं जो कर्नाटक में स्थित हैं, तो एक है दूध सागर जलप्रपात, काफी सुंदर नजारा ये बनाता है, काफी सारी मूवीज में भी आपने इसको देखा होगा, अभी मैं आपको इमेज दिखाऊंगा, ठीक है। तो दूध सागर जलप्रपात की यदि मैं बात करूं तो मांडवी नदी पर बच्चों ये स्थित है और कहां पर? कर्नाटक और गोवा राज्य की बॉर्डर पर या फिर इनकी सीमा पर ये स्थित है, आपको याद रखना है। एक गोकक waterfall भी कर्नाटक में स्थित है, बावन मीटर इसकी ऊंचाई है। घाट प्रभा नदी जो कि कृष्णा की सहायक नदी है, घाट प्रभा नदी पर यह बनता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध सागर जलप्रपात है ना, चेन्नई एक्सप्रेस मूवी देखी होगी, उसमें भी आपको कुछ इस प्रकार के दृश्य देखने को मिले होंगे, तो इसको हम बोलते हैं दूध सागर जलप्रपात, ठीक है। इस प्रकार का कुछ चित्र है। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, भारत के किस जलप्रपात को भारत का नियाग्रा फॉल भी कहा जाता है? काफी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आया है।
कुंचिकल, दूध सागर, चित्रकूट या फिर गोकक। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों चित्रकूट जलप्रपात को भारत का नियाग्रा फॉल भी कहा जाता है, ठीक है। कहां पर है बच्चों? तो छत्तीसगढ़ राज्य में ये स्थित है, है ना। कहां पर? छत्तीसगढ़ राज्य पर स्थित है। कौन सा? चित्रकूट जलप्रपात, आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा किस नदी पर यह बनता है? तो इंद्रावती, इंद्रावती नदी किसकी सहायक नदी है? मैं ऑलरेडी पहले पढ़ा चुका हूं, गोदावरी, गोदावरी, गोदावरी की जो सहायक नदी है इंद्रावती, तो इंद्रावती पर ही बनता है आ, कौन सा जलप्रपात? चित्रकूट जलप्रपात, जिसे भारत का नियाग्रा फॉल भी कहा जाता है। अब आप मुझे कमेंट में बताइए कि नियाग्रा जलप्रपात कहां पर स्थित है, ठीक है। तो इसके शेप के कारण, इसकी आकृति के कारण इसको भारत का नियाग्रा फॉल भी कहा जाता है, आपको याद रखना, ठीक है। ये छत्तीसगढ़ राज्य है, आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं मैप में, यहाँ पर मैंने छत्तीसगढ़ की लोकेशन बताई हुई है। एक लैंडलॉक्ड स्टेट है, ठीक है। टोटल पांच लैंडलॉक्ड या फिर भू आवेष्टित राज्य हैं, उसमें से एक छत्तीसगढ़ भी राज्य भू आवेष्टित के अंतर्गत आता है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है बच्चों, हुंड्रू waterfall या फिर हुंड्रू जो जलप्रपात है ये कहां पर स्थित है, ठीक है, किस राज्य में लोकेटेड है या फिर स्थित है? आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड या फिर बिहार। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो हुंड्रू waterfall है बच्चों, ये झारखंड राज्य के अंतर्गत आता है और किस नदी पर है? तो एक प्रमुख नदी है झारखंड की या फिर स्वर्णरेखा, है ना, छोटा नागपुर प्लेट्यू या फिर झारखंड की एक काफी महत्वपूर्ण नदी है जिसको हम बोलते हैं स्वर्ण रेखा नदी। तो इस पर ही ये हुंड्रू waterfall बनता है रांची के पास, जो इसकी कैपिटल है झारखंड की, तो रांची के पास ये waterfall बनता है, आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। झारखंड की भी यदि मैं बात करूंगा बच्चों तो ये भी एक लैंडलॉक्ड स्टेट है। इसके अलावा छोटा नागपुर प्लेट्यू में स्थित है पूरा का पूरा झारखंड राज्य, जो कि खनिज संसाधन खनिज संसाधन के लिए जाना जाता है और छोटा नागपुर प्लेट्यू रीजन को भारत का रूर प्रदेश भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा नदी पर स्थित धुआंधार जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? ठीक है, धुआंधार waterfall की बात कर रहे हैं, काफी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़। तो नर्मदा नदी की बात करें बच्चों तो मध्य प्रदेश से ही ओरिजिनेट होती है और जो धुआंधार waterfall है ये मध्य प्रदेश का एक जिला है, जबलपुर जिला, जबलपुर, ठीक है। तो जबलपुर के अंतर्गत ये धुआंधार जलप्रपात है भेड़ाघाट नामक स्थान में, जो कि काफी सुंदर waterfall है, याद रखना है। किस नदी पर बनता है? तो नर्मदा नदी पर बनता है। नर्मदा नदी की बात करूं तो जबलपुर के पास से ही अनूपपुर जिला है, मतलब आप देखेंगे सतपुड़ा मेकाल रेंज है, यहाँ से इसका ओरिजिन होता है, ठीक है। और फिर उसके बाद महाराष्ट्र हो गया और गुजरात के भड़ोच के पास खंबात की खाड़ी में जाकर के गिरती है, ठीक है। भ्रंश घाटी में बहने वाली नदी है, पश्चिम की ओर ये प्रवाहित होती है। आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश ये भी एक भू आवेष्टित राज्य है, बीचों बीच स्थित है मध्य प्रदेश। इसके अलावा कुछ अन्य waterfall भी है मध्य प्रदेश के, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि एक धुआंधार जलप्रपात है, इसके अलावा कपिल धारा जलप्रपात है, एक दुग्ध धारा, एक दुग्ध धारा waterfall भी है, एक मानधार, एक मानधार waterfall है, एक दर्दी waterfall है। तो ये सभी जितने भी waterfall हैं ये नर्मदा नदी के ही waterfall हैं और मध्य प्रदेश के waterfall हैं, आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में स्थित चचाई, चाचाई जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, खासतौर पर जो एमपी के एग्जाम होते हैं, मध्य प्रदेश के एग्जाम होते हैं, यहाँ पर काफी ज्यादा क्वेश्चन आता है ये। तो चचाई waterfall, तो देख लेते हैं किस नदी पर है। तो बीहड़ नदी पर ये स्थित है, याद रखना है। चचाई waterfall इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आता है, याद रखना है, बीहड़ नदी, ठीक है, बीहड़ नदी पर ये स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, चार waterfall दिए हैं और नदियां दी हुई हैं, तो आपको देखना है कौन सी नदी सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। शिव समुद्रम कावेरी नदी बिल्कुल सही है, है ना, कर्नाटक के राज्य में बनता है ये, अभी मैंने डिस्कस कराया। चुलिया चंबल बिल्कुल सही है, कोटा के पास ये बनता है चुलिया चंबल। जोग जलप्रपात ये गलत हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? सी, है ना, ये गलत मैच है। ये जोग जलप्रपात है बच्चों, ये शरावती, शरावती नदी कर्नाटक के अंतर्गत ये बनता है, महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जानते हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस कराया। और धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी अभी डिस्कस किया, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका आंसर हो जाएगा सी, जोग जलप्रपात कृष्णा नदी में नहीं बल्कि शरावती नदी पर ये स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है बारेही पानी waterfall, ठीक है, किस राज्य में स्थित है, लोकेटेड है, ठीक है, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल या फिर झारखंड। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, उड़ीसा के अंतर्गत बच्चों बारेही पानी waterfall स्थित है, जो कि भारत का दूसरा सबसे ऊंचा waterfall है, 399 मीटर इसकी ऊंचाई है, आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए ये उड़ीसा राज्य है, ठीक है, उड़ीसा राज्य है और यहाँ पर ही आपको बारेही पानी waterfall देखने को मिलता है, 399 मीटर इसकी ऊंचाई है। इसके पहले अभी हमने कुंचिकल देखा था, है ना, कुंचिकल कर्नाटक के अंतर्गत देखा था, ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है, 455 मीटर के आसपास इसकी ऊंचाई है, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले डिस्कस कराया था, ठीक है। तो बारेही पानी दूसरा सबसे ऊंचा है, 399 मीटर इसकी ऊंचाई है। इसके अलावा एक और waterfall है यहाँ पर डुडुमा, जो कि मुचकुंद नदी पर स्थित है, ये भी उड़ीसा राज्य के अंतर्गत ही आता है डुडुमा waterfall, इसको भी आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है, दोनों महत्वपूर्ण है, काफी बार यहाँ से एग्जाम्स में भी क्वेश्चन बच्चों आए हुए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। उड़ीसा राज्य का डुडुमा, देखिए अभी हमने डिस्कस किया वही आ गया, किस राज्य में स्थित है या फिर लोकेटेड है।
बुधावालांगा नदी, कृष्णा नदी, मुचकुंद नदी या फिर सोन नदी। तो अभी मैंने आपको बताया मुचकुंद नदी पर यह स्थित है जो उड़ीसा में प्रवाहित होती है, डुडुमा waterfall. अब भी थोड़ी देर पहले मैंने आपको ये सारी चीजें डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो किस नदी पर है? मुचकुंद नदी पर है, उड़ीसा राज्य के अंतर्गत ये waterfall आता है। अगला क्वेश्चन है नोह कालिकाई waterfall या फिर नोह कालिकाई जलप्रपात जो है जो वर्षा के कारण बनता है, ठीक है। तो कहां पर किस राज्य में स्थित है? थोड़ा थोड़ा सा क्वेश्चन यहाँ पर पूरा नहीं है तो यहाँ पर आप ऐड कर लेना किस राज्य में ये लोकेटेड है या फिर स्थित है। तो मणिपुर, मिजोरम, मेघालय या फिर सिक्किम। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मेघालय राज्य में स्थित है बच्चों नोह कालिकाई waterfall या फिर नोह कालिकाई जलप्रपात, ठीक है। कहां पर है? मेघ मेघालय में है। और भारत का बच्चों एक प्रकार से दिखाया तो तीसरा सबसे ऊंचा ये waterfall है, याद रखना है, ठीक है। चलिए लगभग 340 या फिर 350 मीटर के आसपास इसकी ऊंचाई है, है ना। मेघालय की बात करें तो उत्तर पूर्वी राज्य या फिर सेवन सिस्टर का एक राज्य है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उत्तर पूर्वी राज्यों में यदि आप बात करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ असम राज्य के साथ ही इसकी बॉर्डर लगती है और यहाँ पर बांग्लादेश के साथ इसकी बॉर्डर लगती है, ठीक है। इसके अलावा गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियां यहाँ पर स्थित हैं, है ना। मासिमराम चेरापूंजी जैसी जगह यहाँ पर है जहाँ पर विश्व की सर्वाधिक वर्षा दर्ज की जाती है, लगभग 1100 से 1200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा यहाँ पर देखने को मिलती है। कहाँ पर? मासिमराम और चेरापूंजी, ये दो जगह हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पाइकारा। पाइकारा waterfall या फिर पाइकारा जलप्रपात किस भारत के किस पर्वत पर स्थित है, ठीक है। तो अरावली, सतपुड़ा, नीलगिरी या फिर शिवालिक। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, नीलगिरी जो माउंटेन है बच्चों, दक्षिण भारत का एक प्रमुख माउंटेन है जो कि इसी माउंटेन पर पाइकारा waterfall स्थित है। कहां पर? नीलगिरी। नीलगिरी के बारे में थोड़ा सा यदि मैं डिटेल बताऊं तो तीन राज्य दक्षिण भारत के, यहां पर देख लीजिए, दक्षिण भारत के तीन राज्य हैं। कौन कौन से? ये कर्नाटक राज्य है, ये कर्नाटक राज्य है, ये केरल राज्य है और ये तमिलनाडु राज्य है। तो इन तीनों के बीचों बीच ये नीलगिरी माउंटेन स्थित है, है ना। इसकी सबसे ऊंची चोटी की बात करूं तो डोडा बेट्टा, डोडा बेट्टा नीलगिरी की बच्चों सबसे ऊंची चोटी है, 26-36 मीटर इसकी ऊंचाई है। कितनी है? 26-36 मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। और दक्षिण भारत या फिर प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, आपको याद रखना। इसके अलावा दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुडी, छब्बीस पंचानवे मीटर इसकी हाइट है, अनाईमुडी, अनाईमुडी, ठीक है। ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, तो छब्बीस पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है, तो याद रखना है। नीलगिरी की डोडाबेट्टा है और ओवरऑल दक्षिण भारत की अनाईमुडी है। थोड़ा सा और भी चीजों का रिवीजन हो जाए तो बेटर रहता है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर नीलगिरी का जिक्र आया तो यहाँ पर डिस्कस करा दिया, ठीक है। तो पायकारा waterfall याद रखना। इसके अलावा होगेनक्कल waterfall भी यहाँ पर ही आपको देखने को मिलता है, तमिलनाडु में कावेरी नदी पर यह स्थित है। इसके अलावा तमिलनाडु और कर्नाटक की सीमा या फिर बॉर्डर पर यह स्थित है, लगभग 20 मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है होगेनक्कल waterfall के बारे में, तमिलनाडु में ये स्थित है।
अगला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, चुलिया waterfall या फिर चुलिया जलप्रपात जो कि राजस्थान में स्थित है, किस नदी पर यह स्थित है? चुलिया, ठीक है, थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस कराया था एक क्वेश्चन में, नर्मदा, चंबल, ताप्ती या फिर सोन, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, चंबल नदी पर बच्चों, चंबल नदी पर चुलिया waterfall या फिर चुलिया जलप्रपात स्थित है या फिर लोकेटेड है, आपको याद रखना है। कहां पर? कोटा एक जिला है राजस्थान का, तो यहां पर ही आपको ये देखने को मिलता है चुलिया waterfall, ठीक है, याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक में स्थित गोकक जलप्रपात जो घाटप्रभा नदी पर स्थित है, तो यह जो घाटप्रभा नदी है किसकी सहायक नदी है, है ना? घाटप्रभा नदी, थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया। सबसे पहले देख लीजिए गोकक waterfall कहां पर है, तो कर्नाटक राज्य में है। किस नदी पर है, तो घाटप्रभा नदी पर है। घाटप्रभा नदी किसकी सहायक नदी है, ठीक है, तो किसकी सहायक नदी है बच्चों? कृष्णा की सहायक नदी है घाटप्रभा। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं हमारे टेन क्वेश्चन के, सारे ये नदियों वाले टॉपिक हमने यहाँ पर कवर कर लिए हैं, ठीक है। तो याद रखना है घाटप्रभा जो कि किसकी, कृष्णा की सहायक नदी है, इस पर गोकक waterfall है। और कर्नाटक के जितने भी waterfall मैंने बताए, कुंचिकल, जोग जलप्रपात, इसके अलावा ये गोकक waterfall हो गया, ठीक है, दू, दूध सागर जलप्रपात हो गया, काफी महत्वपूर्ण है कर्नाटक के जलप्रपात, यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सी आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, ठीक है, फिफ्टींथ नंबर का क्वेश्चन होगा, भारत में कौन सा जलप्रपात अभी हमने डिस्कस किया तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य की सीमा पर स्थित है, ठीक है, तो थोड़ी देर पहले हमने इसको डिस्कस किया था, होगेनक्कल, होगेनक्कल जो waterfall है ये तमिलनाडु और कर्नाटक की बॉर्डर पर स्थित है, काफी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है, याद रखना है। तो बच्चों ये पंद्रह क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है, ये पंद्रह क्वेश्चन हमने waterfall से संबंधित या फिर रिलेटेड डिस्कस किए हैं, और ये वो क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं जहां से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ अन्य डिटेल भी मैंने आपको बताई है, तो यहाँ पर लगभग पचास साठ फैक्ट हमने यहाँ पर कवर कर लिए होंगे, ठीक है। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही। यदि आपको किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आप हमारी टेन क्वेश्चन सीरीज को फॉलो कर सकते हैं, और यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी Root Application और Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर आप मुझसे ज्योग्राफी के रिकॉर्डेड या फिर लाइव कोर्स के माध्यम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही। यदि आज का वीडियो लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें। बाय बाय, जय हिंद।